तो चलिए आज फिर से मैं आपको एक बार बता देती हूँ कि गाची का पूरा नजारा घर से तो दिखता है पूरा ही अगर छत पर आईएगा तब तो पूरा एरपोर्ट दिखता है एरपोर्ट दिखना है बहुत ही अच्छा जगह है यहां से न मिली की बेशा शॉक है तो जब भी आप थारखंट में आए या राची में आए तो यहां पर बहुत अच्छा जगह है क्योंकि मौसम यहां का बहुत अच्छा होता है और देखियां यहां का बैक्ग्राउंड का बहुत यह है बैक्ग्राउंड में यह है कि आपका पीछे का पूरा बहुत में डाइसूट के लिए डांसूट के लिए बहुत अच्छा यह जगह है तो यही बात है जार खड़ी यह है पीछे का बैक्राउंड और यह देखिए यहां से एरपोर्ट का रास्ता दिखता है अगर अभी आ गया दा को दिख सकता है बट ऐसा कुछ नहीं है कह भी सकता है न अच्छात ही मईत पूरा पेड़ पदास से यह ज्यार खंड बना हुआ है झयार है ज्यार खन का लुग कि बहुत अच्छा आता है एक नया डिजाइन होना जाता है आपla अधे यह जांद ही रहतेद से यह जेदिन और जगल से तो बहुत ही अच्छा है अगल में घर बन रहा है जिसके कारण यहां बालू मीटी रखा हुआ यह गली है तीन रास्ता है और यह हमारा फर्स्ट गली था और आगे रोड तरफ का यह गली है और इधर भी है एक गली जो कि बहुत लंबी गली है यहां साथ को पूरा रात में जब मैं दिखाऊंगी न तो ऐसा लगेगा कि सब जगह दिवाली मन रही हो एक दो मंधियरा और सब जगह लाइट्स मज़ा आ जाता है देखके ऐसा लगता है न कहीं गूने गई हूं और फिर बड़े जगह पर खड़ी हूं और फिर इतना सारा लाइट्स चल रहा है बहुत अच्छा रगता है अब एक बड़ काय कि जगह देख असा लगेगा कि दिवाली मन रही हो